देश और दुनिया की तमाम खबरों से रूबरू रहने के लिए बने रही एक खबर समय जगत के साथ जनसभा को संबोधित किया और कॉंग्रेस के नेताओं पर प्रहार करते हुए साथ में आलू की फेक्टरी के बारे में खेतों में आलू लगाने की चुटकी ली और कहा कि कॉंग्रेस का कोई मुख्यमंत्री घोशित नहीं होने पर भी चुनाव जीतने के बाद कॉंग्रेस करती है साथ ही उन्होंने कहा कि चुनाव एक क्रिकेट मैच की तरह है क्योंकि जितने ज़्यादा चौके लगते हैं उतनी ज़्यादा ही खुशी होती है और भारती जनता पार्टी के कारेकाल का बखान किया और बताया कि यदि इस बार भारती जनता पार्टी की सरकार बनती है तो 85% अंक आने पर बच्चियों को स्कूटी देने की बात भी कही गई है साथ में लक्षमी कान शर्मा ने भी सभा को संबोधित किया और कहा कि इस बार उमकान जी अपने मत का प्रियोग कर विज़ई दिलाएं जिससे शेत्र का विकास आगे बढ़ सके क्योंकि पिछले चुनाव में शेत्र की जनता ने भूल कर दी थी खबर समय जगत के लिए लटेरी से विनोध कुमार की रिपोर्ट